भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के समय भारतीयों के प्रति सहानुभूति रखने वाले अंग्रेजों में बर्नार्ड शॉ भी आते हैं। George Bernard Shaw अंग्रेजी के बहुचर्चित लेखक थे। महात्मा गांधी के साथ उनकी खास मित्रता थी।
आज तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही, सिर में कुछ पीड़ा अनुभव हो रही है। चलो कुछ देर और सो जाता हूं।
दो घंटे बाद फोन पर बात करते हुए।
डॉक्टर साहब, आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, कृपा कर मुझे आकर देख लें।
डॉक्टर साहब आते ही धम से सोफे पर बैठ जाते हैं।
डॉक्टर, क्या हुआ? शाह, तुम्हारी सीढ़ियां कैसी हैं? चढ़ते चढ़ते दम फूल गया, मुझे तो चक्कर आ रहा है, तबीयत कुछ खराब हो गई है। डॉक्टर, सीढ़ियां तो ठीक है, परंतु तुम मांस खाते हो ना, इसीलिए तुम्हारा शरीर मोटा हो गया है और तुम्हें चढ़ने में कठिनाई हुई। अच्छा, तुम्हारी आयु क्या है? मेरी आयु तैंतालीस वर्ष की है। आपकी आयु क्या है? मेरी आयु छियासी वर्ष की है। अभी भी मैं तुमसे ज्यादा चुस्त और शक्तिशाली हूं। मैं दौड़ सकता हूं। अच्छा, पर यह कैसे? इसका कारण है कि मैं शाकाहारी हूं। मैं अभी भी नृत्य कर सकता हूं, परंतु तुम अभी तक हांफ रहे हो। लो, मैं तुम्हें दवाई देता हूं। ये लो, पानी के साथ दवाई गटक जाओ। देखो, ग्रामोफोन पर कितना मधुर संगीत बज रहा है। क्या तुम मेरे साथ नाचना पसंद करोगे? बेशक, क्यों नहीं, मुझे भी नृत्य करना पसंद है। शाह, तुम तो अब बिल्कुल ठीक हो गए हो, कितना बढ़िया नृत्य कर रहे हो। डॉक्टर, अब तुम्हारा क्या हाल है? अब मैं भी स्वस्थ हूं, बिल्कुल तरोताजा महसूस कर रहा हूं। देखो, मैंने तुम्हारा इलाज किया है और तुम स्वस्थ हो गए हो। मुझे इलाज करने की फीस दो। परंतु इलाज तो मैंने किया है, आपने तो नहीं किया। शाह, मैंने तो आपको अपने इलाज के लिए नहीं बुलाया, इसके विपरीत आपने ही मुझे बुलाया है, इसलिए मेरे द्वारा इलाज की फीस तीन पाउंड दे दीजिए। साहब, मेरे इलाज करने का ढंग यही है, आप इसे विचित्र इलाज कह सकते हैं।
परंतु मैं इसी प्रकार से रोगी का इलाज किया करता हूं। जब मैं रोगी के पास पहुंचता हूं तो अपने आप को उससे बढ़ चढ़कर रोगी बना लेता हूं। तब रोगी अपने रोग को भूलकर मेरे उपचार और सेवा शुश्रूषा में लग जाता है। डॉक्टर, खूब कही, तुम्हारा यह इलाज विचित्र है। अच्छा, अपनी फीस ये तीन पौंड ले लो। तीन पौंड तुम्हारे इलाज की विचित्रता के लिए भी इनाम देता हूं। मैं किसी न किसी बहाने से मजाक कर लोगों को हंसाया करता हूं। मैं तुम्हारा कृतज्ञ हूं। आज तुमने मुझे खूब हंसाया। <laughs>
विदा लेते समय दोनों खूब हंसे।